नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है PIYush RAI, आप देख रहे हैं THE QUESTIONHour Bharat. अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। किसी भी तरह का कंट्रीब्यूशन करना हो, सपोर्ट करना हो, ताकि वीडियोस रोज आए, लगातार हम बने रहें, तो आप यहाँ पे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी तरीके दिए हुए हैं। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर करिएगा। और अगर आप यूपी से हैं, यूपी के politics में इंटरेस्ट रखते हैं, तो वीडियो पूरा देखिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। UP politics में अभी पिछले कुछ समय में बहुत उथल पुथल हुई है। अभी कुछ समय पहले किसान मोर्चा भी यूपी में ही पूरा उड़लने वाला था। जाहिर सी बात सब पॉलिटिकल है, जहाँ आपको पॉलिटिकल माइलेज मिल रहा है आप वहाँ पे शिफ्ट हो जाएंगे। वो दिल्ली से यूपी आ गए क्योंकि यूपी में चुनाव था। यूपी इतना बड़ा राज्य, इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, इतनी बड़ी पॉलिटिकल कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं यहाँ पे, इतने लोगों का गठबंधन, कई बहुत चीज़ें हो चुकी हैं, बहुत कुछ एक्सपेरिमेंट हो चुका है। और दिल्ली का रास्ता लखनऊ से ही होके जाता है, ये पुरानी कहावत है। अभी हाल ही में आप लोगों को पता होगा कि ओवैसी, राजभर, पता नहीं कौन कौन क्या क्या सपा के साथ जुड़ रहे हैं। अखिलेश यादव के चाचा अभी हाल ही में उनके साथ फिर जुड़े। कुछ मतभेदों के कारण मुझे ऐसा लग रहा है कि पार्टियां डायरेक्ट जुड़ेंगी, लोग मर्ज नहीं होंगे। मतलब कि शिवपाल सपा ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, शिवपाल की पार्टी अखिलेश की पार्टी से ज्वाइन कर रही है। और चुनाव भी बहुत दूर नहीं है, 2022 बहुत दूर नहीं है, नवंबर चल रहा है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। मर्जर्स और होंगे, नए नए चेहरे सामने आएंगे, नई नई बातें सामने आएंगी, लोग नई नई स्कीमों के साथ आएंगे, नए नए वादों के साथ आएंगे। इस वीडियो में मैं चाहता हूँ कि अगर आप मन बना रहे हैं कि वोट देना है और चुनना है कि कैसे चुनें, तो थोड़ा सा इस वीडियो को देखिएगा और समझिएगा कि आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं और वो आपको क्या थमा रहे हैं। क्या चुनाव ऐसे हो रहे हैं कि वो लड़ना चाहते हैं और वो जीतते हैं, या चुनाव ऐसे हो रहे हैं कि आपको लीडर चुनना है? इसमें फ़र्क होना चाहिए। कोई भी अगर 20 साल के ऊपर का होगा तो जाहिर सी बात है उसने अच्छे से अखिलेश सरकार को एक्सपीरियंस किया होगा, योगी सरकार को भी एक्सपीरियंस कर ही रहा है और कर लिया होगा अच्छे से। 2022 में बहुत मन बना के, और जाहिर सी बात है इंटरनेट के ज़माने में सबके पास इतनी अवेयरनेस होगी कि किसने कैसा काम किया, किसके पास कैसा विजन है, किसके पास कैसी ट्यूनिंग है आपस में लीडरशिप में, सेंटर और स्टेट में, और कौन बोल्ड स्टेप्स ले सकता है डेवलपमेंट के लिए, सेफ्टी सिक्योरिटी के लिए, नेशन बिल्डिंग के लिए, ग्रोथ के लिए, हर चीज़ के लिए, और कौन बस बातों में, बातूनी चीज़ों में, जुमलेबाजी में बस आपको बहला फुसला के बस टेन्योर काटता है और अपना एजेंडा चलाता है। इन सब में बहुत फ़र्क है। इस वीडियो में आज हम लोग बेसिकली दो राइवल्स की बात करेंगे, योगी और अखिलेश, क्योंकि अभी भाजपा सत्ता में, योगी सत्ता में, योगी सीएम है, और जस्ट अपोजिट में अगर कोई है पूरे मर्जर के बाद भी, तो अखिलेश के अलावा कोई भी एक बड़ा चेहरा नहीं दिख रहा। जाहिर सी बात है इन सबके अपोजिशन में सबके अपने कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, सबके अपने एजेंडाज हैं, सबको अपना सीएम कैंडिडेट चाहिए। ओवैसी को मुस्लिम कैंडिडेट सीएम चाहिए, उस हमेशा से लड़ता आया है कि क्यों नहीं मुस्लिम सीएम हो सकता। अखिलेश को खुद सीएम बनना है, उनके पूरे परिवार में किसी को एलिजिबल नहीं समझते कि कोई पद में ऊपर आ जाए, और बाकी परिवारवाद अखिलेश में भी चलता है। राजभर का अपना कॉन्सेप्ट है कि हर साल सीएम और डिप्टी सीएम बदलेंगे, तो आप समझ सकते हैं आप किस हौच पौच कॉम्प्लेक्सिटीज़ में घुसने वाले हैं। अगर आपने यहाँ पे जात पात फर्जी की स्कीमें, फर्जी के वादे, फ्री की चीज़ें, फ्री की चीज़ों से ज़्यादा या आम आदमी पार्टी भी इंटर हो रही है। तो आपको इन सब चीज़ों में समझना पड़ेगा कि आप वोट देने से पहले उन लोगों के मुंह से वो सुने जो आप चाहते हैं कि राज्य में अगले पाँच साल तक हो और एक जगह पे पहुंचाया जाए इसको। जाहिर सी बात है, योगी आदित्यनाथ अगर अपने नोट देखेंगे तो उन्होंने वादा किया हुआ है प्राइम मिनिस्टर कि हम वन ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी यहाँ से सेंटर को देंगे, यूपी को बनाएंगे। तो जाहिर सी बात है इतना तो आसान नहीं है बनाना, और अगर बनाने का विजन है तो जाहिर सी बात है स्टेप्स भी वैसे ही होंगे जो डेवलपमेंट की तरफ एक्चुअली में ले जाएंगे, ना कि सिर्फ बातें। और क्या वो नज़र आ रहा है, क्या वो विजन आपको दिख रहा है, और क्या वो इनके अगले चुनाव के मैनिफेस्टो में देखने को मिलेंगी ऐसी चीज़ें? आपको ये सब दिमाग में रखना है कि क्या उनके किए हुए वादे मैनिफेस्टो में दिख रहे हैं कि नहीं, क्या मैनिफेस्टो उस स्टेप तक ले जाएगा कि नहीं, सिर्फ इन्हीं के नहीं। अखिलेश यादव और या जितनी भी पार्टियां आपको ये कह रही हैं कि हम यहाँ से यहाँ ले जा देंगे, उनके क्या मैनिफेस्टो अच्छे से पढ़ने के बाद आपको यकीन हो रहा है कि वो ले जा पाएंगे? अब अगर दो पार्टीज़ को ले लें, अखिलेश वर्सेस योगी कर लें, और आपको एक बेसिक डिफरेंस समझ में आना हो और एक स्टैंडर्ड समझना हो कि हमें लीडर चुनने से पहले किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो मेरे हिसाब से एक एनालिसिस आपके सामने है। पहली चीज़, आपके पास एक सिंगल लीडरशिप होनी चाहिए जिसके सराउंडिंग में कोई ऐसा ना हो जो उसको इन्फ्लुएंस कर सके। तो भाजपा के साइड आप योगी जी को पा सकते हैं, क्योंकि भाजपा का अपना मैकेनिज्म है चलने का, वो लीडरशिप चेंज कर सकते हैं लेकिन लीडरशिप को बहुत इन्फ्लुएंस नहीं किया जाता है, पहली चीज़। और योगी जी के मामले में तो योगी जी के ऊपर तो और किसी की चल भी नहीं रही है फिलहाल। दूसरी चीज़, विपक्ष में आपके पास इतने ज़्यादा हौच पौच, सबकी अपनी अपनी डिमांड्स हैं, कोई बड़ी बात नहीं कि अगर उनमें से किसी की सरकार बनी किन कॉम्प्रोमाइज़ पे बन रही है, आपको कितने सीएम, कितने डेप्यूटी सीएम, कितने मिनिस्टर्स बट रहे, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, और कितना करप्शन हो रहा है, क्योंकि इतनी मिली भगत रहेगी तो सबको कुछ ना कुछ खाना है। जब केक इतना ही बड़ा है और भेड़िए इतने सारे हैं तो आप वो पीसेस कैसे बटेंगे, क्या फंड का यूटिलाइजेशन होगा, आप नहीं समझ पाएंगे। तो मतलब जहां आपको हौच पौच मिलेगी वहां करप्शन भी मिलेगा। सेंटर के साथ स्टेट का रिलेशन, अगर सेंटर में और स्टेट में सेम पार्टियां होती हैं, सेम आइडियोलॉजी की पार्टी होती है, तो डेवलपमेंट को, सेंटर की स्कीमों को स्टेट में उतारना बहुत आसान होता है, समय पे होता है। कोई भी काम ख़राब होगा, कोई भी चीज़ें ख़राब होंगी तो एक पार्टी की बेइज्जती होगी जो एक काम से, मुझे ऐसा होता है एक तीर से दो निशाने, अगर कुछ भी ख़राब होगा तो भाजपा की बेइज्जती होगी और भाजपा सेंटर में भी है, स्टेट में भी है। तो अगर स्टेट आनाकानी कर भी रहा है तो सेंटर आनाकानी नहीं करने देगा। और इन केस अगर ऐसा नहीं होता है तो यहाँ पे आपको पता है कि जो खिचड़ी है, अपोजिशन जो है, उसकी कभी नहीं बनने वाली है सेंटर से, आपको सबको पता है। एक बार लॉजिकली सोचिए, अगर सेंटर से नहीं बनेगी तो ना ये उनको काम करने देंगे ना वो उनको काम करने देंगे, दोनों एक दूसरे के काम में अड़ंगा लगाएंगे अगर एक दूसरे की चीज़ समझ में नहीं आई तो। तो पिसेगा कौन? जनता। तीसरी चीज़, योगी आदित्यनाथ पे हमेशा से इल्ज़ाम लगता आया है कि वो कम्युनल हैं, एंटी मुस्लिम हैं, हेट स्पीच करते हैं और नफ़रत फैलाते हैं वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन फिर मैं कह रहा हूँ उनके ऊपर तो ये भी इल्ज़ाम लगता है कि वो ठाकुरवादी करते हैं, ब्राह्मण विरोधी हैं, खुद गैंगस्टर हैं। तो इतना बड़ा कॉन्ट्राडिक्शन कैसे? इल्ज़ाम लगाने वाले के सर पैर नहीं है क्या? लेकिन फिर यही कम्युनल व्यक्ति, मुसलमानों ने भी दंगा किया था तो उसने उनको टाइट किया, प्रॉपर्टी सीज की, वसूली की, डिफेम किया। बहुत समय से यूपी में दंगे क्यों नहीं हुए? क्राइम रेट इतना कम कैसे हुआ? महिलाएं सुरक्षित कैसे घूम रही हैं? और रही बात डेवलपमेंट की, तो अगर योगी आदित्यनाथ पे ये इल्ज़ाम लगता है कि वो डेवलपमेंट नहीं कर रहे, तो जो चीज़ें हो रही हैं स्टेट में, जिस तरीके से बिजनेसेस, फॉरेन फंडिंग्स, इन्वेस्टमेंट, तमाम चीज़ें यूपी में आ रही हैं, वो कहाँ से आ रही हैं? क्या वो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का हिस्सा नहीं है? एक तरफ आपको सेकुलरिज्म के नाम पे सिर्फ अपीजमेंट देखने को मिलेगा एक पर्टिकुलर कम्युनिटी का, लेकिन अपीजमेंट ही देखने को मिलेगा, उसकी भलाई आज तक ये लोग कर नहीं पाए। अगर कोई मुसलमान या जय भीम वाला या कोई भी देख रहा है आपको, तो आप ये समझिए कि जिसने जिसने आपकी कम्युनिटी का लीडर बन के आपका वोट मांगा है, आपके यूनिटी का फ़ायदा उठाया है, आपके एक हो जाने का फ़ायदा उठाया है, क्या उसने आपका कुछ उद्धार किया है? आप जहाँ कल थे, क्या आप आज वहाँ से उठ चुके हैं और एक बेटर पोजीशन में आ चुके हैं? खुद से सवाल पूछिए। और अगर ऐसा नहीं है तो क्या गारंटी है कि आगे ऐसा होगा? क्या गारंटी है कि आपकी कम्युनिटी का फ़ायदा उठा के कोई लीडर एक पद पे पहुंच जाएगा और आपका, आपके परिवार का, आपके लोगों का, आपकी कम्युनिटी का उद्धार कर देगा और आप एक बेटर पोजीशन में अगले पाँच सालों में आ जाएंगे? अगर इसकी गारंटी है तो बिल्कुल चुनिएगा, और अगर आज तक ऐसा नहीं हुआ तो आगे होगा, इसकी कोई गारंटी नहीं। तो सेकुलरिज्म के चक्कर में, अपीजमेंट के चक्कर में क्राइम रेट बढ़ने देना, कन्वर्जन होने देना, लव जिहाद होने देना, किसी भी तरह का दंगा होने देना, कोई क्राइम मुस्लिम ने किया तो जस्ट बिकॉज वो मुस्लिम है वो खबरों को दबवा देना, उसको सजा ना होने देना, अरेस्ट ना होने देना, कुछ भी, ये सब चीज़ें होने की पॉसिबिलिटी है। मंदिरों का टूट जाना, मंदिरों के तोड़े जाने पे किसी का एक्शन ना लेना, कम से कम ये चीज़ें योगी आदित्यनाथ की सरकार में पॉसिबल नहीं है। और आप एक चीज़ ऐसी बता दीजिए जो योगी सरकार ने बिल्कुल इंटेंशनली एंटी मुस्लिम एक्ट को अंजाम दिया है और उसको बिल्कुल अमल में लाया है और उस दिन से सारे मुसलमान तंग आ चुके हैं। कोई ऐसी चीज़, ऐसा कुछ नहीं। खैर, कुछ चीज़ों को सुनने के बाद आपको लग रहा होगा कि मैं प्रो बीजेपी और एंटी सपा या एंटी मुस्लिम बोल रहा हूँ, ये आपकी अपनी थिंकिंग है। मैं एक ऐसा एनालिसिस दे रहा हूँ जिसके ऊपर अगर आप विचार करेंगे, एक बार खाली मन से विचार करिए, चाहे जो भी बायस मन भी हो तब भी एक, एक बार इस पर थॉट दीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। और वोट देने से पहले अगर लीडरशिप के मुंह से जो चीज़ें आप, जो वादे, जो डेवलपमेंट, जो भी बड़ी बड़ी बातें सुन रहे हैं, अगर वो लॉजिकल है, उसके होने से अगले पाँच साल के बाद आपका जीवन बदल सकता है, और वो वादे मैनिफेस्टो में हैं और वो एग्जैक्टली वैसे हैं जैसा आप अगर उसको रियलिटी में देखें तो सच में कोई फ़र्क पड़ेगा आपके जीवन में, तो बिल्कुल आप उसको वोट दीजिए। लेकिन ये सब चीज़ें चेक ज़रूर करिए वोट देने से पहले। और इस बार अगर यूनिटी या बायसनेस या फिर अपीज़ या किसी भी चीज़ को अंजाम ही देना है, अगर आपको लीन ही होना है कि मुझे इधर पूरा जाना है या उधर पूरा जाना है, तो एक ऐसी चीज़ की तरफ जाइए जिससे वाकई में स्टेट की डेवलपमेंट, प्रोटेक्शन, ग्रोथ, लोगों का पर्सनल डेवलपमेंट, हर चीज़ से जुड़ा हो और हर चीज़ पॉसिबल हो। इस वीडियो में इतना ही। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताइए कि आप किसको वोट देना चाहते हैं, क्यों देना चाहते हैं, बाकी आपकी अपनी मर्जी है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।